भाई हम तो शैम्पू के बाद conditioning अवश्य करते हैं, एक एक बाल रेशम की तरह लहरा जाता है। इस वीडियो पर मौजूद कौन-कौन लोग इस बात से रिलेट करते हैं कि भाई हमें तो conditioning करना बहुत अनिवार्य है, वरना बाल ठीक-ठाक नहीं रहते हैं। आज मैं आपको बताने के लिए आई हूँ कि कंडीशनर एक एडिक्शन है जो एक बार कर लिया जाए तो बार-बार करना पड़ता है, और जब बार-बार इस्तेमाल करते हैं लगातार लंबे अरसे के लिए तो आपके बालों में hair fall, hair breakage, dullness, split ends, density hit हो जाती है। ये सारी की सारी परेशानियां आने लगती हैं। बहुत सारे लोग होते हैं जो लंबे अरसे के लिए कंडीशनर का इस्तेमाल करते हैं और फिर कंफ्यूज रहते हैं कि हमें hair fall हो क्यों रहा है, समझे ना? तो आज मैं आपके साथ कुछ नेचुरल वेज लेकर आई हूँ जिनको आप यूज कर सकते हैं और उस कंडीशनर को डिच कर सकते हैं। यूज कीजिए ओकेजनली पार्टी फंक्शन में, पर रेगुलर इस्तेमाल नहीं करेंगे आप। चलिए जानते हैं what all needs to be done. अरे भाई फिर से पैंसठ प्रतिशत तो नॉन सब्सक्राइब लोग देख रहे हैं और सब्सक्रिप्शन वाले लोग खाली पैंतीस परसेंट ही देख रहे हैं। ऐसा क्यों कर रहे हो? सिर्फ सब्सक्राइब नहीं करना है, वापस आके वीडियो देखना भी है। क्या preity prerna की फैमिली यार, ऐसा नहीं करो, जल्दी से सब्सक्राइब करो। पाँच मिलियन का माइलस्टोन आने वाला है, फिर मिलेंगे, लाइव आएंगे, चिट चैट करेंगे, will have lots and lots of fun. स्वागत है मेरे पूरे परिवार का उनके अपने चैनल preity prerna पर। आशा करती हूँ आप सभी खुश हैं, स्वस्थ हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और काफ़ी पॉजिटिव हैं। थोड़ा सा समय निकालिए, आइए इस वीडियो को देखने के लिए। मैं बहुत सारी एक्साइटिंग और अमेजिंग चीज़ें आपके लिए लेकर आ रही हूँ। सब की सब कारगर है, कंफ्यूज होने की कतई आवश्यकता नहीं है। जो रिसोर्सेज आपके पास है, जो वीडियो आपने देखा है, आप वहीं से स्टार्ट कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। आज मैं आपके साथ शेयर करने के लिए आई हूँ तीन अमेजिंग से लीव इन हेयर कंडीशनर्स जो कि आप नहाने के बाद, जैसे आपने शैम्पू कर लिया है, उसके बाद बालों को हल्का हल्का ड्राई करने के बाद जब वो सेमी ड्राई हैं तब आप इन कंडीशनर्स का इस्तेमाल करेंगे और अपने बालों में लगा रहने देंगे। जी हाँ, ये आपके बालों को कंडीशन भी करेंगे, नरिश भी करेंगे, हाइड्रेट भी करेंगे और उनमें shine and gloss and glow भी लेकर आएंगे। आई मीन, क्या चाहते हो बाबा और कंडीशनर से? ये सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं and you are going to be really happy. बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, किसी भी तरह का कोई हार्मफुल इम्पैक्ट नहीं है। आप इसको दो से तीन वीक के लिए बिना रेफ्रिजरेशन के लिए रख सकते हैं और अगर रेफ्रिजरेट कर लेंगे तो बहुत ही बढ़िया, अदरवाइज स्मॉल बैचेस ही बनाइए। और द हॉस्टल में रहने वाले गर्ल्स एंड बॉयज़ जो हमेशा कंफ्यूज रहते हैं, मैंने आपके लिए अपडेट कर दिया है। दो से तीन वीक हर लीव इन कंडीशनर को आप रख सकते हैं। जितने भी हेयर कंडीशनर्स मैं यहाँ प्रिपेयर कर रही हूँ वो सारे के सारे नॉन स्टिकी होने वाले हैं। ऑयल का इस्तेमाल होगा, लेकिन सिर्फ इतना कि आपके बालों को हाइड्रेशन और शाइन मिले, ऑयलीनेस नहीं। जी हाँ, और जितनी भी चीज़ें मैं यहाँ इस वीडियो में यूज़ करने वाली हूँ सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आपके पास ऑलरेडी वो सामान नहीं है तो आप अपने लिए ऑर्डर कर सकते हैं, सारी चीज़ों को एकत्रित कर सकते हैं और फिर प्रिपेयर कर सकते हैं हमारे अमेजिंग से leave in D I Y hair conditioners. सबसे पहला हेयर कंडीशनर मैं शेयर कर रही हूँ उन लोगों के लिए जिनके बालों में बहुत ज़्यादा फ्रिज रहता है, बहुत ज़्यादा डलनेस अपीयर होती है, डिहाइड्रेटेड से बाल लगते हैं।
आप इसको ट्राई कर सकते हैं वो हाइड्रेशन वापस पाने के लिए, वो शाइन वापस पाने के लिए, आपके बालों को डिसिप्लिन वे में अपीयर करवाने के लिए। सबसे पहले आपको लेना है एक बड़ा सा बोल जिसमें आपको लेना है एक बड़ा चम्मच एलोवेरा जेल। अगर आप मार्केट बेस्ड ले रहे हैं तो मेक श्योर कि वो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। अगर आप plant based aloe vera gel ले रहे हैं तो याद रखिएगा कि ये जल्दी से लिक्विफाई हो जाता है लेटर ऑन जब सारी चीज़ें बन जाती हैं, और उसके बाद ये ख़राब हो गया ऐसा अपीयर होता है, होता नहीं है लेकिन थोड़ा शक्ल चेंज हो जाती है क्योंकि प्लांट बेस्ड है ऑब्वियसली। तो प्लीज़ मेक श्योर कि अगर आप प्लांट बेस्ड ले रहे हैं तो आप रेफ्रिजरेट ही करें, अगर नहीं कर सकते हैं तब आप मार्केट बेस्ड ले लीजिए and try it out for yourself. दूसरा इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको लेना है वो है एक बड़ा चम्मच ऑलिव ऑयल। देखिए ऑलिव ऑयल जो है ना, मतलब वो मैंने बता चुकी हूँ कई बार कई वीडियोस में कि वो पेनिट्रेट, इतना डीप पेनिट्रेट कर सकता है आपके स्कैल्प में, आपके बालों में, आपके क्यूटिकल से बिल्कुल अंदर चला जाता है और आपके जो प्राण हैं बालों के उनको हाइड्रेट करता है। नंबर टू आपको चाहिए आर्गन ऑयल। आप यहाँ आर्गन ऑयल स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप डालेंगे ना तो यकीन मानिए आप जो जो जितने भी मार्केट बेस्ड सीरम यूज़ करते हैं ना सब भूल जाएंगे। आप बोलेंगे अरे ये तो मैंने घर पे ही बना लिया, इतना ईजी फॉर्मुलेशन है, कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। बहुत ही इकोनॉमिकल और कन्वीनियंट ऑप्शंस आर्गन ऑयल के मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप अपने लिए ऑर्डर कर सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं, इफ कंफर्टेबल उन्हें यूज़ कर सकते हैं। फोर्थ इंग्रेडिएंट जिसको हमें यहाँ पर लेना है वो है चार से पाँच table spoon of rose water. अगर आपके पास डिस्टिल्ड वाटर है तो आप वो भी ले सकते हैं, पर रोज़ वाटर एक बहुत ही खुशबूदार डिस्टिल्ड वाटर का विकल्प है, तो मैंने वो यहाँ पर लिया है। अच्छे से सारी चीज़ों को विस्क कर लीजिए, इमिसिबल है I know, लेकिन अगर आप अच्छे से विस्क करेंगे तो ये एक सार हो जाता है, बिल्कुल एक सा हो जाता है। और इसको आप एक कंटेनर में ले लीजिए जैसे आप कंफर्टेबल हैं। देखिए यहाँ पर एलोवेरा जेल और जितनी भी चीज़ें यूज़ हुई हैं इनकी कंसिस्टेंसी सब जगह अलग-अलग होगी क्योंकि सब अलग-अलग प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो कंसिस्टेंसी के हिसाब से ही आप अपना कंटेनर चूज़ कीजिए कि आपको किस में इसे रखना है। अगर आप पंप बॉटल के लिए कंफर्टेबल हैं उसमें रखिए, अदरवाइज कोई भी कंटेनर आप ले सकते हैं। इसमें स्टोर करके और आप इसको रख देंगे दो से तीन हफ्ते, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद रेफ्रिजरेशन इज रिक्वायर्ड. जब आप नहा जाएं बालों को अच्छे से धो लें, सेमी ड्राई या बिल्कुल ड्राई नहीं होनी चाहिए, दैट्स इट. आप ये लेंगे और बिल्कुल चाहें तो स्कैल्प पे भी लगा सकते हैं, इसमें कोई ऐसा रूल नहीं है कि मार्केट बेस्ड कंडीशनर की तरह से स्कैल्प में नहीं लगाया जा सकता। आप स्कैल्प में लगाइए, लेंस पर लगाइए, ज़्यादा नहीं लगाना, जस्ट इतना कि ये सारे बालों में जब हम कोम करें तो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए एंड दैट्स इट. आप देखेंगे कोई फ्रिज नहीं है, आप चोटी बांधते हैं तो बाल बाहर आ जाते हैं ना, तो बस वो नहीं होगा एंड द हेयर बिल्कुल डिसिप्लिन रहेंगे। Now I am discussing conditioner number two. ये उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा विकल्प है जिनके बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुके हैं, भले ही केमिकल ट्रीटमेंट से, भले ही यूवी रेडिएशन से, भले ही आपने केमिकल प्रोडक्ट्स अपने बालों के लिए इस्तेमाल किए हैं, आपने अपने बालों का ख्याल नहीं रखा, आपने कुछ भी अपने बालों के लिए इस्तेमाल किया, आप इसको ट्राई कर सकते हैं वो लाइफ अपने बालों में वापस लाने के लिए, जिससे आपको दिखेगा दैट विजिबल चेंजेस आपके बालों में अब दिखने लगे हैं, जो डैमेज है वो रिपेयर होने लगा है। इसके लिए सबसे पहली चीज़ जो आपको चाहिए वो है एक कप ग्रीन टी डिकॉक्शन। जी हाँ, आपको पानी अच्छे से उबालना है, इसमें तीन से चार ग्रीन टी बैग्स लेने हैं, अच्छे से खौलने देना है ताकि सारा का सारा जो ग्रीन टी के अच्छे न्यूट्रिएंट्स हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, वो यहाँ आ जाएं। और उसके बाद आप इसको जब ठंडा हो जाए तब ले लीजिए प्रिपरेशन के लिए। इसमें आपको लेना है one tablespoon of coconut oil. अच्छे से अच्छा बढ़िया विकल्प कोकोनट ऑयल का जो आपके पास है, जो आपने यूज़ किया है, जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं, वो आप यहाँ पर लें। दूसरा आपको लेना है one tablespoon of castor oil, अरंडी का तेल। ये बहुत प्यारा तेल होता है। ये मतलब कैस्टर ऑयल और आपकी स्किन का जो ऑयल निकलता है सीबम, ऑलमोस्ट सेम होता है। इट इज़ आपकी स्किन, आपके बाल, आपका शरीर इसके लिए इतना कंफर्टेबल है। और रिपेयर प्रोसेस कोई, मैं आई कैन चैलेंज, दुनिया की कोई क्रीम, दुनिया की कोई कंडीशनर इस चीज़ को बीट नहीं कर सकता जो कैस्टर ऑयल आपके बालों के लिए कर सकता है। लेकिन ये थोड़ा सा थिक होता है, तो अगर ऑयली स्कैल्प है तो आपको लगेगा कि जल्दी जल्दी ऑयल आ रहा है, लेकिन ऐसा है नहीं। आप सिर्फ अपनी लेंस पे लगाइए, स्कैल्प के पास मत ले जाइए, ये आप कर सकते हैं। और टू हेल्प योर सेल्फ, क्योंकि डैमेज है तो रिपेयर प्रोसेस चल रहा है, आप टी ट्री ऑयल या रोजमेरी एसेंशियल ऑयल इसको ले लीजिए, कुछ दो से तीन बूंदे आप ले लीजिए, दैट्स इट. अच्छे से मिक्स कर लीजिए बिल्कुल। You know obviously one cup of हमने ग्रीन टी लिया है, it is going to be very liquidy. आप इसको स्प्रे बॉटल में ले लीजिए, अच्छे से शेक कीजिए एवरी सिंगल टाइम, और कोशिश कीजिएगा कि स्प्रे बॉटल भी आप वो लें जिसका जो अंदर का पाइप होता है वो थोड़ा थिक हो, क्योंकि तेल है वो अटक जाता है कई बार बीच में। सो प्लीज़ मेक श्योर कि आप अच्छे से एक थिकर, अच्छी क्वालिटी की स्प्रे बॉटल लें और अच्छे से अपने पूरे लेंथ पर स्प्रे करें जैसे ही आप नहा जाएं। ये आपके बालों में डे वन से काम करना शुरू करता है, रिपेयर प्रोसेस शुरू करता है, और विद इन थ्री फोर वॉशेज आपको दिखता है कि आपके बाल पहले के मुकाबले बहुत ज़्यादा बेटर अपीयर हो रहे हैं। लंबा यूज़ करते हैं, unlike your market based conditioner, इसको आप सालों साल यूज़ कर सकते हो और कोई नेगेटिव इम्पैक्ट आपके बालों में इसकी वजह से नहीं आएगा। आसपास की गड़बड़ी आप कर सकते हो, पर इनके यूजेज से कोई नेगेटिव इम्पैक्ट आपको नहीं मिलेगा। अब हम बात करते हैं हमारे थर्ड DIY conditioner की, जो कि आपके बालों में ग्रोथ दे सकता है। अगर आपको बहुत सिवियर hair fall हो चुका है और आप रीग्रोथ चाहते हैं तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नरिशमेंट ये आपके बालों के लिए है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा डल अपीयर होते हैं, ग्रोथ नहीं होती है, इन सभी समस्याओं से आप जूझ रहे हैं, तो ये कंडीशनर आपके लिए है। और विद इन फ्यू एप्लीकेशंस ही आपको चेंजेस दिखेंगे। अगर आप एक अच्छा लाइफस्टाइल रखते हैं, अच्छे से खान पान का ख्याल रखते हैं, कोई गलत चीज़ अपने बालों के लिए यूज़ नहीं करते हैं, तो I am sure कि आपको बहुत जल्दी रिजल्ट्स दिखेंगे। इसको प्रिपेयर करने के लिए एक बोल आपको लेना है। इसमें आपको लेना है दो बड़े चम्मच, दो टेबल स्पून के आसपास एलोवेरा जेल। रेशो आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम।
इसमें आपको लेना है आपका दूसरा ingredient and that is one tablespoon of jojoba oil. देखिए, होहोबा ऑयल के ऊपर मैं अलग से पूरी वीडियो बना सकती हूँ कि आपकी स्किन और आपके बालों के लिए कितना कंपैटिबल है और जो भी परेशानी है, जिस भी तरह से आपके बाल परेशान हैं या फिक्स नहीं हो पा रहे हैं, उसको ये एड्रेस करता है। इसमें आपको लेना है वन टेबलस्पून ऑफ ग्लिसरीन, जो कि आपके बालों में वो शाइन इम्पार्ट करेगी, वो हाइड्रेशन देगी। आपको पता है कि ग्लिसरीन हाइलोरोनिक फैमिली को बिलोंग करता है और ये भी वही काम करता है। हल्का सा स्टिकी होता है जो कि बाकी इंग्रेडिएंट्स कॉम्पनसेट कर देंगे और आपको कोई चिपचिपाहट महसूस नहीं होगी। Last but not the least, आपको one third cup of rose water यहाँ पर लेना है या डिस्टिल्ड वाटर, जो भी आपके पास है वो आप ले सकते हैं। अच्छे से विस्क कर लीजिए और एक पंप बॉटल में स्टोर कर लीजिए ताकि आप इसको बार-बार हाथ ना लगाएं, क्योंकि हाथ लगाने से जो इंग्रेडिएंट्स हैं ये आपस में you know गड़बड़ा सकते हैं, वो हम नहीं करेंगे। तो पंप बॉटल में ही इस वाले कंडीशनर को आप स्टोर कीजिए, अच्छे से ले लीजिए जब आपके बाल सेमी ड्राई हैं, कंप्लीटली ड्राई से पहले कभी भी, और पूरे लेंस पे अच्छे से रैंडमली लगा लीजिए। जब आप ब्रश करेंगे तो सारे बालों में ये इवनली चला जाएगा and you will have amazing growth, amazing disciplined बाल और बहुत अच्छा नरिशमेंट फॉर योर हेयर। तो आप अब मुझे नीचे लिखकर बता रहे हैं कि आप कौन सा वाला कंडीशनर अपने लिए बनाने वाले हैं। अगर आप इसको प्रिपेयर करेंगे तो अपना एक्सपीरियंस और अपने रिजल्ट्स हमारे साथ अवश्य शेयर कीजिएगा। पूरा परिवार वेट करेगा आपके रिजल्ट्स का, आपके एक्सपीरियंस का, आपके बहुत ही खूबसूरत सी जर्नी का। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए। जय हिंद।